ले जनाब, इस लेक्चर के अंदर हम देखेंगे कि सैम्पलिंग क्यों ज़रूरी है और लोग क्यों सैम्पलिंग को तरजीह देते हैं और सैम्पलिंग के मास्टर करना क्यों चाहते हैं। एज़ कंपेयर टू that अगर डेटा आपके पास ऑलरेडी मौजूद है उस पर काम करें या आप किसी के डेटा पे काम करें या पूरी की पूरी पॉपुलेशन पे काम करना चाहें। सो, इन सारे कॉन्सेप्ट्स को हम देखते हैं पहले, फिर हम आगे मूव करेंगे। लेट्स सी, ये स्क्रीन आपके सामने शेयर हो रही है and in this screen if we see कि why do we need sampling, ठीक है, सैम्पलिंग क्यों चाहिए, ठीक है, सैम्पलिंग होती क्या है और इसको हम क्यों मद्देनज़र रखते हुए डिफरेंट चीज़ों को डील करते हैं। सबसे पहली चीज़ ये है कि जब भी आपने डेटा पे काम करना है, उस फील्ड को हम बोलते हैं data science, ठीक है। जब डेटा आप, आपके पास होता है उस पर आप काम करते हैं, डेटा को एनालाइज करते हैं, डेटा से डिफरेंट किस्म के एल्गोरिथम्स बनाते हैं या डेटा को प्रोसीड करते हुए आप डिफरेंट चीज़ों को देखते हैं, उसको data science बोलते हैं। और data science के लिए रॉ मटेरियल जो है, जैसे हर एक चीज़ का रॉ मटेरियल होता है, और data science के लिए जो रॉ मटेरियल है उसको हम बोलते हैं डेटा। और ये जो डेटा है ये बेसिकली किसी ने तो कलेक्ट करना है ना, वो किसी जो है डेटा को कलेक्ट करने वाला किसी जिसने डेटा को कलेक्ट करना है उसके पास डिफरेंट किस्म के रिसोर्सेज मौजूद होते हैं। रिसोर्सेज में मौजूद होना, मिसाल के तौर पे अगर वो सर्वे करते हैं तो उनके पास बजट होता है कि जब लोगों से क्वेश्चन करने हैं तो उनके घरों में जाके क्वेश्चन किए जाएं या उनको इंटरनेट पे भेज भेजे जाएं क्वेश्चनर्स, या अगर उन्होंने कोई सैम्पल एक्सपेरिमेंट करना है तो उनको एक्सपेरिमेंट के लिए डिफरेंट किस्म के मटीरियल्स की ज़रूरत होती है। तो डेटा जब फाइनली आपके पास आता है उसके पीछे या तो लेबॉर्ट्री का कोई एक्सपेरिमेंट होता है या कोई सर्वे होता है या आपने ऑब्जर्व करना होता है किसी चीज़ों को, या सेंसर लगाए होते हैं, या there are many other type of data sets, ठीक है, जो many other types of experiment जो आप करते हैं। मिसाल के तौर पे आप आज अपनी वेदर ऐप ओपन करें, वेदर की जो ऐप है इसको जब ओपन करते हैं इसके ऊपर टेम्परेचर लिखा आता है कि 16 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है, या माइनस तीन डिग्री सेंटीग्रेड या माइनस सत्रह डिग्री सेंटीग्रेड, या जिन कंट्रीज़ में आप रहते हैं हो सकता है यही टेम्परेचर आपका 12 डिग्री सेंटीग्रेड हो। तो ये जो आपके पास डेटा आ रहा है, जो आपके पास सामने आपके नंबर प्रिंट हो रहे हैं, ठीक है, और ये डेटा आपके सामने आ रहा है, इसके पीछे बिहाइंड द सीन उन्होंने सेंसर्स लगाए हुए हैं। किन्होंने सेंसर लगाए हैं? वेदर स्टेशन वालों ने, या वो कोई एक्सपेरिमेंटल मशीन लर्निंग एल्गोरिथम के बेस पे आपको डेटा कलेक्ट करने के बाद उसको प्रोसेस फॉर्म में प्रोवाइड कर रहे हैं। तो जो आपको डेटा ऐसे मिल रहा है, जो कलेक्ट करने वाले हैं वो बेसिकली डिफरेंट किस्म की स्ट्रेटजीज को अप्लाई करते हैं, फिर वो डेटा कलेक्ट करते हैं, ठीक है। अब डेटा कलेक्ट होता है दो तरह से, एक तो डेटा कलेक्ट होता है पूरी की पूरी पॉपुलेशन का, ठीक है, और दूसरा डेटा कलेक्ट होता है आप पॉपुलेशन में से कुछ लोगों का डेटा ले लें, कुछ लोगों का डेटा ले लें या कुछ डेटा पॉइंट्स का डेटा ले लें, कुछ लोगों का।
और जो कुछ लोग होते हैं इसी को हम बोलते हैं सैंपल, ठीक है। अब आपको भी पता है अगर आप पूरी पॉपुलेशन का डेटा लेने बैठेंगे तो आपको अच्छे खासे पैसे लगाने पड़ेंगे, यानी आपके पास अच्छे खासे डॉलर्स होंगे तो पूरी पॉपुलेशन का डेटा होगा, जिसको हम कंसेंसस बोलते हैं। कंसेंसस आपको पता है अगर आप पूरी पॉपुलेशन का डेटा लेने बैठ जाएं तो आपको जितने भी लोग हैं पाकिस्तान के अंदर 23 से 25 करोड़ के इर्द गिर्द, उन सभी का डेटा लेना होगा, ठीक है। और उनका सभी का डेटा लेने से मुराद ये है कि आपको बड़ी बड़ी टीमें तश्कील देनी पड़ेंगी और आपको हो सकता है अरबों रुपया यहाँ पे लगाना पड़े, ठीक है। अरबों रुपया, खरबों रुपया तो नहीं लग सकता, अरबों तक लग सकता है, यानी कि मिलियंस या बिलियंस ऑफ रुपीज़ आपको यहाँ पे खर्चने पड़ेंगे। क्यों? क्योंकि आपको टीमें जो बनानी पड़ेंगी, उनको डिवाइसेस लेके देना पड़ेंगी, स्ट्रेटजी बतानी पड़ेगी कि आपने किसके घर में जाना है, कब जाना है, कौन सा एरिया किसने कवर करना है, तो आपको अच्छे खासे लोगों को भी यहाँ पे लगाना पड़ेगा, यानी कि मिलियंस ऑफ पीपल, उनकी सैलरीज, रिसोर्सेज और बहुत खर्चा करना पड़ेगा। ऑन दी अदर साइड अगर आप डिसाइड कर लें कि ये मेरे पास पॉपुलेशन है और इस पॉपुलेशन के कुछ लोग मैं सेलेक्ट करूं, कुछ लोग, ठीक है, और उन कुछ लोगों का डेटा लिया जाए, तो आपको भी पता है कि यहाँ पे अगर 23 से 25 करोड़ लोग हैं, यहाँ पे अगर मैं 10 लाख भी ले लेता हूँ, यानी कि 10 लाख या 1 मिलियन, 1 मिलियन लोग अगर मैं ले लेता हूँ जिनको 10 लाख बोला जाता है, तो इसका मतलब है ये जो 1 मिलियन लोगों का डेटा है ये कदरे आसानी से कलेक्ट हो जाएगा, लेकिन ये पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करना इसका मेन मकसद है कि ये जो 1 मिलियन लोग या 10 लाख लोगों का जो हमने डेटा लिया है, it should represent the whole Pakistani population. अब ये कौन से 10 लाख चुनने हैं, कौन से लोग हों और उनकी प्रॉपर्टीज़ क्या हों, किस तरीके से उनको हमने सेलेक्ट करना है और उनकी एज क्या होनी चाहिए, जेंडर क्या होना चाहिए, किस इलाके से हों, एरिया क्या हो और उनकी क्वालिफिकेशन क्या हो, ठीक है। फिर इसके अलावा आप ये भी देख सकते हैं कि स्पेशल लोगों को आपने इसमें काउंट करना है, ठीक है। फिर आपने अमीर रखने हैं, रिच और पुअर, इन दोनों कैटेगरी में से कौन से लेने हैं। सो ये जो पैरामीटर डिसाइड होते हैं कि किसको सिलेक्ट करना है, ये एक चीज़ को इंश्योर करते हैं कि जो हमारा सैंपल है, कुछ लोग हैं ना, वो रैंडमाइज्ड हों। रैंडमाइज्ड ये हम क्यों कर रहे हैं रैंडमाइजेशन? रैंडमाइजेशन का मतलब ये है कि जितना हम सोच सकते हैं उतना रैंडम सैंपल हो, यानी कि अगर एक की उम्र 12 साल है तो एक सैंपल हमारे पास ऐसा भी हो जिसकी उम्र 80 साल हो, यानी कि 12 से 80 साल की उम्र की रेंज तक, या 6 माह का बच्चा भी हो उसमें। फिर अगर रिच लेना है तो बहुत बिलियनर्स भी लें, मिलियनर्स भी लें, फिर आप हज़ारों की जिनकी सैलरी है और वो जो जॉबलेस है उनका डेटा भी लें। तो रैंडम का मतलब होता है कि एक पॉइंट पे नहीं खड़े रहना, आगे भी मूव करना, बहुत आगे भी मूव करना, वापस आना और फिर वापस आना। सो हर डायरेक्शन के अंदर जब आप मूव करते हैं इसको रैंडमाइजेशन बोलते हैं।
और ये रैंडमाइजेशन क्या करती है? रैंडमाइजेशन आपके डेटा की बाइस को कम करती है, ठीक है। मिसाल के तौर पे बाइस या आपके डेटा में जो एरर आ रही होती है उसको कम करती है। अब ये रैंडमाइजेशन असल में क्या कर रही है? आपको पता है कि किसी भी मुल्क की पॉपुलेशन, किसी भी मुल्क की जो पॉपुलेशन होती है वो ना तो सिर्फ अमीरों से बनती है, ना सिर्फ गरीबों से बनती है, और ना ही सिर्फ जॉब लेस लोगों से मिलती है, ना ही जॉब होल्डर से बनती है। सो पॉपुलेशन के अंदर आपके पास हर किस्म के, हर तबके के, हर एज के लोग पाए जाते हैं। तो हमने भी ऐसा ही करना है, जो सैंपल हो उसके अंदर सारी की सारी पॉपुलेशन की खसूसियात जो हैं वो आएँ, लेकिन नंबर कम हो। नंबर ऑफ डेटा पॉइंट्स यहाँ पे आपके पास कम हो as compare to population. That is why we take sample. इसका फ़ायदा क्या होगा? पॉपुलेशन पे अगर आप कोई एनालिसिस करते हैं या कोई रिसर्च करते हैं तो आपको पैसा अच्छा खासा लगाना पड़े, जो मैंने पहले बताया। सैंपल पे आपके पास रिसोर्सेज, पैसा, टाइम सब कुछ कम लगता है, ठीक है। लेस टाइम, लेस रिसोर्सेज, और आपका जो रोबस्टनेस है वो अच्छी खासी आ सकती है। और आप ये सैम्पलिंग को दोबारा भी कर सकते हैं, अगर एक दफ़ा गलत हो गया तो आप दो दफ़ा कर सकते हैं, तीन दफ़ा भी कर सकते हैं। और अगर आपकी पॉपुलेशन का एक दफ़ा गलत होगी कोई चीज़ या कोई एक पैरामीटर आप भूल गए, दोबारा नहीं आप कर सकते। क्यों? क्योंकि इसके पैसे इतने ज़्यादा लगने हैं, टाइम अच्छा खासा लगना है एंड सो ऑन। आपको भी पता है मरदमशुमारी, जिसे हम कंसेंसस बोलते हैं, पाकिस्तान के अंदर कितने सालों बाद आता है और फिर उसको बड़े अच्छे तरीके से प्लान करना पड़ता है कि हमारी जो पॉपुलेशन है उसका सारे के सारा डेटा हमारे पास आए। That is why we need samples. और सैम्पल्स जो हैं इसको रैंडमाइज करने के लिए रैंडमाइज्ड सैंपल जो हैं, यानी कि ऐसा सैंपल रैंडमाइज तो एक मैंने आपको बता दिया ना कि रैंडमाइजेशन एक चीज़ होती है जिससे आप सैंपल की बाइसनेस ख़त्म कर देते हैं कि वो सैंपल जो है सिर्फ गरीबों का नहीं होता या सिर्फ अमीरों का नहीं होता, नॉट ओनली रिप्रेजेंट पुअर और रिच, लेकिन ये सारी की सारी पॉपुलेशन को ही प्रेजेंट कर रहा होता है सैंपल, ठीक है। अब सैंपल हमेशा आपका रिप्रेजेंटेटिव अगर हो, रिप्रेजेंटेटिव सैंपल जो होता है ना, वो बेसिकली आपके data analysis को आसान कर देता है। और data analysis को आसान करने का मकसद, मकसद यह है, जो भी आप इससे आउटपुट लेंगे ना, वो आउटपुट एट द एंड जो आप डिसीजन लेंगे उसके लिए एक्यूरेट साबित होगी। यानी कि एट द एंड जो मैंने आपको पहले स्टार्ट में एक चीज़ बताई थी, data driven decision making, so data driven decision making आपकी जो है वो एक्यूरेट होगी। यानी कि आपका जो मशीन लर्निंग का मॉडल है वो करेक्ट या अच्छे से लगेगा।
मिसाल के तौर पे ये जो आपके पास टेम्परेचर का डेटा आ रहा होता है वेदर ऐप के अंदर कि आज तेरह डिग्री है लोअर्स, ठीक है, और हाईएस्ट है छब्बीस, ये जो आपके पास रेंज आ रही होती है और साथ में सेंटर में लिखा होता है फील्स लाइक, तो ये भी आपको पता चल गया है कि अगर आपके पास, यहाँ पे मैं अठारह कर लेता हूँ, चलें, अगर आपके पास इस तरीके से तीन डेटा पॉइंट दिए गए हैं तो इनके पीछे डेटा की सैम्पलिंग, सालों का डेटा और डिफरेंट किस्म के विंड पैटर्न, ह्यूमिडिटी और बहुत ज़्यादा फीचर्स काउंट करने के बाद आपके पास ये फाइनल डेटा पॉइंट आ रहा है। अगर वो सारे के सारे फीचर हमें ना पता होते, हम सिर्फ लोगों से पूछ के कह देते कि वो फलां बंदे ने कहा है तेरह डिग्री सेल्सियस है और पूरी की पूरी वेदर की जो स्टेशन हैं वो ऐसे काम करते तो बहुत गड़बड़ हो जाती। इस वजह से उन्होंने डेटा सैम्पलिंग, data collection और हर किस्म के स्टेप पे अच्छी खासी तवज्जो जो है वो दी है। ठीक हो गया। इस वजह से हम क्या करते हैं, सैम्पल्स जो हैं उन्हें लेते हैं। समझ आ गई बात की? यहाँ तक आपको क्लियर होगी बात? अगर क्लियर हो गया तो please let me know in the chat. Meanwhile अब इसी एक सिनेरियो के अंदर data collection ज़रूरी क्यों है? मतलब हमें क्या ज़रूरत पड़ी है डेटा कलेक्ट करने की अगर हमारे पास ऑलरेडी सेकेंडरी डेटा पड़ा हुआ है, सेकेंडरी डेटा पड़ा है, तो हमें क्यों डेटा जो है big data के दौर में why do we need to collect the data? Data collect क्यों करना है अभी भी अगर डेटा इतना ज़्यादा हम कह रहे हैं कि जी डेटा इज़ न्यू ऑयल और डेटा इतना पड़ा है फलां फलां जगहों पे, तो हमें क्यों लेना है? एक साइंटिस्ट जो होता है, जिस जिसने तजर्बे करने होते हैं, या एक ऐसा शख्स जो खुद से प्राइमरी डेटा को बना रहा होता है, वो क्या करता है, वो नई थ्योरी को जन्म देता है। यानी कि प्राइमरी डेटा के, अगर प्राइमरी डेटा है ना आपके पास जो आपने जनरेट किया है, उससे जो भी रिजल्ट्स आएंगे उस रिजल्ट्स के ऑनर भी आप हैं, ठीक है। और दूसरी बात, जो बंदा कोई नई थ्योरी, न्यू थ्योरी आ जाए कोई, या आप कह लें कि न्यू फिनोमिना कोई निकाल ले, फिनोमिना और सो ऑन बाकी चीज़ें, तो साइंसदानों को अक्सर औकात इन चीज़ों की बेस पे, रिसर्च की बेस पे नोबेल प्राइज़ दिए जाते हैं, ठीक है। और अगर प्राइमरी डेटा निकलना बंद हो जाए तो इसका मतलब यह है कि हम कोई न्यू इनोवेटिव चीज़ें नहीं ला सकते। ये जो आपके पास इस वक्त मशीन लर्निंग की एडवांसमेंट आई है, गूगल ने भी पहले प्राइमरी डेटा पे काम स्टार्ट किया, रिसर्च की, और रिसर्च करने के बाद उन्होंने डिफरेंट किस्म के मशीन लर्निंग एल्गोरिथम्स जो हैं वो डिवाइस किए और अपने एल्गोरिथम को जो जब आप गूगल पे लिखते हैं कोई भी और उसे सर्च बार पे क्लिक कर देते हैं तो आपके पास जो नीचे रिजल्ट आ रहे होते हैं ना दस बारह पेजेस के, वो गूगल का एल्गोरिथम है और वो एल्गोरिथम हमेशा अपडेट होता है, ठीक है। अपडेट किस बेस पे होता है? इसी एक डेटा के बेस पे जो वो कलेक्ट कर रहे हैं। So we always need new data, और वो न्यू डेटा कोई ना कोई तो कलेक्ट कर रहा है। वो गूगल भी कलेक्ट कर सकता है, वो कोई अपनी डिफरेंट किस्म की जो रिसर्च इंडस्ट्रीज हैं वो भी कर सकती हैं। और न्यू डेटा यानी कि प्राइमरी डेटा इस वजह से भी ज़रूरी है जब आपने किसी इंडस्ट्री में कोई न्यू प्रोडक्ट लॉन्च करनी है। मिसाल के तौर पे न्यू प्रोडक्ट आपने लॉन्च करनी है मार्केट के अंदर, तो आप ये नहीं करेंगे कि मार्केट में जो रेडी डेटा पड़ा हुआ है उसके ऊपर रिलाई करके आगे चल पड़े। नहीं, कंपनीज जो हैं खुद से अपना कस्टमर सर्वेज कंडक्ट करती हैं, कस्टमर सर्वेज लेती हैं, ठीक है, सोशल मीडिया पोस्ट को एनालाइज करती हैं और अपनी सेल्स को दोबारा से देखती हैं, सेल्स का डेटा जो होता है उनके पास। जब ये तीन चीज़ें वो दोबारा से देखेंगे, they then they can rely कि अच्छा हमें न्यू प्रोडक्ट लॉन्च करनी चाहिए या नहीं, हमें कोई नई इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए या नहीं, ठीक है। मिसाल के तौर पे अभी आपके पास आईफोन 15 इस वक्त दुनिया के अंदर आया है, आईफोन 15 लॉन्च हुआ है रिसेंटली, तो आईफोन 15 के अंदर 15 प्रो मैक्स जो है या डिफरेंट किस्म का जो हैवी स्पेक वाला फ़ोन है उसके अंदर यूएसबी सी लॉन्च हो गई है, ठीक है। ये क्यों हुआ, इसके पीछे भी साइंस है। और इन्होंने यूएसबी सी ऐसे उठा के सैमसंग वाली थोड़ी ना डाल देनी है, पेटेंट्स होते हैं, they have to do their own research, और उस रिसर्च की बेटा, बेस के ऊपर आपको फिर डिफरेंट किस्म का जो डेटा वो देते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जब भी कभी आप प्राइमरी डेटा की बात करते हैं तो बड़ी बड़ी कंपनीज जो हैं वो अपना प्राइमरी डेटा खुद से कलेक्ट करती हैं, they don't rely on secondary data. Secondary data के ऊपर वो लोग काम करते हैं जिनको डेटा ऑलरेडी दे दिया जाए और उनसे पूछा जाए कि आप इस पे काम कर लें। सो सेकेंडरी डेटा में ख़ास तौर पे कल मैंने आपको बड़ी डिटेल में बताया सेकेंडरी डेटा पे कौन काम करता है। फिर जो न्यू बिगिनर्स हैं या स्टूडेंट्स हैं, new students in data science, वो सेकेंडरी डेटा पे काम करते हैं, ठीक है। आप मशीन लर्निंग मॉडल बनाना है प्रैक्टिस के लिए, आप सेकेंडरी डेटा पे काम कर लें, गूगल से उठा लें। फिर आपने अगर कोई ऐप बनानी है, आप सेकेंडरी डेटा पे ज़्यादातर काम करते हैं क्योंकि आप खुद से वो डेटा कलेक्ट ही नहीं कर सकते, ठीक है। अगर आपने कोई ईडीए एनालिसिस करना है या अपना पोर्टफोलियो बनाना है तो यूजुअली आप सेकेंडरी डेटा पे काम करते हैं। अगर आपने कोई प्रोजेक्ट कंपटीशन में पार्टिसिपेट करना है, जैसे कैगल है या डिफरेंट किस्म के और कंपटीशंस हैं, वो आपको खुद से डेटा देते हैं तो आप सेकेंडरी डेटा पे काम करते हैं। इसके अलावा अगर आपने कोई मार्केट रिसर्च करनी है और आपके पास बजट नहीं है तो आप क्या करते हैं, ऑनलाइन डिफरेंट किस्म के डेटा की बेस पे एनालिसिस करके देख लेते हैं कि हमारी नीश कहाँ पे है। तो मार्केट रिसर्च भी सेकेंडरी डेटा पे हो जाती है। And there are many other things which you can do. ठीक है, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया जी डाटा की क्यों ज़रूरी है, ज़रूरत है हमें, और कौन प्राइमरी डेटा और कौन सेकेंडरी डेटा जो है उस पर काम करता है। अब अक्सर औकात ये होता है कि लोग जो हैं प्राइमरी और सेकेंडरी डेटा को समझे बगैर आगे चल पड़ते हैं सैम्पलिंग की तरफ या data collection की तरफ। या में से काफ़ी ऐसे डेटा साइंटिस्ट बनने वाले हैं जिनको मैं कहता हूँ ज़ेर तमीर डेटा साइंटिस्ट। जो आप जैसे या मेरे जैसे ज़ेर तमीर डेटा साइंटिस्ट ना, हम सोचते हैं हमने क्यों डेटा कलेक्ट करना है, हमें क्या पड़ी डेटा कलेक्ट करने की। मसला तब आता है जब आपको कोई कंपनी हायर कर लेती है और वो आपको कहते हैं आप कौन है जी, हम डेटा एनालिस्ट हैं। अच्छा यार ये हमने डेटा कलेक्ट करना, हमें बताओ तो सही हम कैसे कलेक्ट करें। वहाँ पे आप हो जाते हैं ठुस, आप दिखाते हैं ऐसे ठेंगा, हमें नहीं कुछ भी आता। तो उस वक्त आपने क्या करना है, उस वक्त ये वाली स्ट्रेटजीज यूज़ करनी है जो भी आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से डेटा कलेक्ट होता है, कौन कौन से मेथड्स हैं, and when do you need which kind of method. ठीक हो गया।